नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ई विद्या चैनल नंबर टेन पर। मैं हूं देवेंद्र त्रिपाठी। आज के इस सेशन में कक्षा दसवीं के लिए हम लेकर आए हैं सोशल साइंस का सब्जेक्ट और इसमें चर्चा करेंगे, इसमें बात करेंगे Agriculture यानी कृषि पर। आप जानते हैं कि भारत दुनिया के उन प्रमुख देशों में है जहां पर कृषि की प्रधानता है और कृषि का योगदान अर्थव्यवस्था में बहुत ही अहम है। और न सिर्फ कृषि का अर्थव्यवस्था में योगदान है बल्कि जो फीडिंग की बात अगर हम करें कि जो पॉपुलेशन है उसको अनाज, उस तक अनाज पहुंचाने का जो जिम्मा है वो कृषि के सिर पर है, कृषि के ऊपर है। तो भारत इस मामले में कहाँ पर ठहरता है, क्या है भारत की कृषि की पूरी जो पूरा सिस्टम क्या है, उसको समझेंगे। और इस पाठ को पढ़ाने के लिए हमारे साथ एक्सपर्ट के तौर पर हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं डॉक्टर प्रबुद्ध मिश्रा, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर हैं शिवाजी कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय में। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
जी, और हम अपने दर्शकों को आगे बढ़ें और सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करें उससे पहले आपको बता दें कि आप हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं अलग-अलग माध्यमों से। इंटरैक्टिव लाइव सेशन है तो इसमें आप अपने तरफ से कुछ प्रश्न पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं। इसके लिए आप फ़ोन नंबर नोट कर सकते हैं double eight double zero double four zero double five nine और साथ ही ईमेल के ज़रिए भी आप जुड़ सकते हैं D T H dot class ten at the rate C I T dot N I C dot I N. तो इन माध्यमों से जुड़िए और लगातार समझते रहिए Agriculture के बारे में। आपकी पुस्तक में जितना कुछ लिखा है वो आप समझ ही सकते हैं, लेकिन और भी कुछ समझेंगे आज के सेशन में। सर, शुरुआत करते हैं आज के सत्र की।
ठीक है, नमस्कार। तो आ, सबसे पहले आ, जैसा कि देवेंद्र जी ने बताया कि जो Agriculture है या कृषि है, इसके बारे में अगर हम विचार करें तो ये विश्व की सबसे प्राचीनतम एक्टिविटी है, क्रिया है। इससे पुरानी कोई भी एक्टिविटी नहीं है। और ऑन कॉमन पार्लेंस हम ये भी देखते हैं कि Agriculture के बारे में ऐसा कहा जाता है कि agriculture is as old as the earth itself. मतलब अगर कोई भी क्रिया इस पृथ्वी पे एग्जिस्ट करती है और जिसमें एक कंटिन्यूटी है तो वो कृषि है, जो कि आज से तकरीबन बारह हज़ार साल पहले इसकी शुरुआत हुई थी। और अगर हम हिस्ट्री में जाएं तो हमारे पास जो एविडेंसेस हैं या फिर जो हमारे पास स्क्रिप्चर्स हैं, जो हमारे पास जो उसके जो प्रमाण मिलते हैं वो ये बताते हैं कि तकरीबन 10 से बारह हज़ार साल पहले Agriculture की शुरुआत हुई। और भारत के संदर्भ में अगर हम देखें तो ये 9 से दस हज़ार साल पहले की बात है जब भारत में कृषि की शुरुआत हुई होगी। तो सबसे पहले हमें तो ये समझना है कि कृषि है क्या, कृषि किसको कहते हैं। जनरली जो बच्चे हैं वो इमेजिन करते हैं कृषि को लेके, उनके मन में एक परसेप्शन बनता है कि कृषि जो है it's only raising of plants, सिर्फ फसलों का उत्पादन, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। कृषि जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला है जो raising of plants plus domestication of animals. तो एनिमल हस्बेंड्री भी उसका उतना ही महत्वपूर्ण पार्ट है जितना कि फसलों का उगाना। तो कृषि में दो चीज़ें हैं, एक तो फसलों का उगाना और दूसरा डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, जिसको हम एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं, राइट। तो इन दोनों चीज़ों को मिलके, और ये एक, एक ऐसी प्रक्रिया है जो कि काफ़ी वर्षों से अनवरत चली आ रही है और कृषि जो है हमारा पूरा जीवन जो है वो कृषि पे आधारित है। बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं, हमारा domain of knowledge over the period of time बहुत बढ़ गया और हम देख रहे हैं कि आज हमारे पास बहुत सारी मल्टीपल एक्टिविटीज़ हैं। बट अगर हम अगर कृषि को अगर हम देखें तो एक ऐसी प्रक्रिया है जो कि हमारे मानव जीवन का आधार है। हमारा जो भी शुरुआत हुई, हमारा प्रिमिटिव एज से लेके आज तक जो भी हम ट्रैवल करके आए हैं ओवर पीरियड ऑफ टाइम, उसमें जो है कृषि का एक बहुत बड़ा रोल रहा है, ठीक है। तो जैसा मैंने बताया, अगर आप पीपीटी देख सकते हैं कि इसमें आ, मैंने बताया कि जो 9000 साल पहले हमारी भारत में जो कृषि की शुरुआत हुई और अलग-अलग जो क्लाइमेटिक कंडीशंस जो हैं उसमें अलग-अलग तरह के हमें कृषि की दशाएं देखने को मिलती हैं। और अगर मैं आपको एक फैक्ट बताऊं कि अगर हम अगर ऐसा सोचते हैं बच्चे आपकी, जो भी हम आज Agriculture में जो भी हम कंज्यूम करते हैं या फिर हमारे देश में जिस भी फसलों का उत्पादन होता है वो क्या सब यहीं की हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमारे बहुत सारे जीन सेंटर्स हैं जो पूरे विश्व में फैले हुए हैं और वहाँ से अलग-अलग क्रॉप्स अलग-अलग टाइम स्केल में हमारे देश में आई, डिफ्यूजन ऑफ Agriculture हुआ और वहाँ से जैसे आ, मैं अगर कॉफ़ी की बात करूँ तो कॉफ़ी जो है यमन से आ, भारत में आई और वेस्टर्न घाट पे बाबा बुदन हिल्स के आसपास उसका हमें डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलता है। अगर हम <clears throat> नारियल की बात करें तो नारियल जो है वो मलेशिया से बाई सी रूट ट्रेवल करके हमारे दक्षिण भारत के कोस्ट पे पहुंचा। तो इस तरह से बहुत सारे हमारे जो क्रॉप्स हैं उनकी एक इंटरमिक्सिंग हुई और आज का ये जो एक हमारा जो कृषि का जो भूदृश्य जो लैंडस्केप देखने को हमें मिलता है वो बहुत ही मिक्स्ड है।
हमारे पास जो अगर हम अपने ट्रेडिशनल क्रॉप्स की बात करें, हम अपने ट्रेडिशनल ग्रेन्स की बात करें, तो हमारे पास जौ है, हमारे पास मड़ुआ है, हमारे पास कोदो है, बहुत सारे मसाले हैं जो कि भारत में प्रायः उनको पैदा किया जाता है। लेकिन अगर आज के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो बहुत सारा गेहूं है या फिर हमारे जो मेजर जो सीरियल क्रॉप्स जिसको आज हम कंज्यूम करते हैं वो सब कहीं ना कहीं अलग अलग टाइम स्केल में अलग अलग देशों से आए। तो मैं थोड़ी सी आपको, आप लोगों से चर्चा करूंगा कि जब हम भारत जब आज़ाद हुआ था तो हम फूड सफिशिएंट नहीं थे। तो जो भी प्लानिंग कमीशन था उस समय फाइव ईयर प्लान्स आते थे, तो उसमें पहले, दूसरे और तीसरे फाइव ईयर प्लान्स में आप देखेंगे कि Agriculture में इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए हमारे प्रोविजंस, बहुत सारे हमने प्रोविजंस बनाए कि हम Agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करें, और उसके साथ ही हम ग्रीन रेवोल्यूशन को भी हमने इंट्रोड्यूस किया ताकि हम अपने देश में एक जो है जो फूड सिक्योरिटी को हम अचीव कर सकें। तो 1960 से हमने ग्रीन रेवोल्यूशन शुरू किया और आज के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम बात करें तो आज हम फूड सिक्योर हैं और अब हम जो है नई बात कर रहे हैं जिसको हम कहते हैं एवरग्रीन रेवोल्यूशन, जिसको कि ऑर्गेनिक मिशन के नाम से भी जाना जाता है। तो एक ब्रीफ हिस्ट्री है जिसको कि मुझे लगता है कि सारे बच्चों को एक उसका एक ग्लिम्स जो है एक जानकारी बहुत ही ज़रूरी है। अगर Agriculture को इंडियन कॉन्टेक्स्ट में हम देखें तो तकरीबन टू थर्ड पॉपुलेशन जो है अभी भी Agriculture में इन्वॉल्व है। उनकी लाइवलीहुड, उनका जो जीवन जो है अभी भी Agriculture पे ही डिपेंडेंट है। और अभी भी अगर हम देखें तो Agriculture जो हमारा है वो मानसून और हमारा जो रेनफेड Agriculture है उसी पे बेस्ड है। तो कहीं ना कहीं अब इस तरह से एक नए हमें एक पॉलिसी डिसीजन की ज़रूरत है कि हमारी जो डिपेंडेंसी है मानसून पे या फिर रेन पे, उसको हम धीरे धीरे कम करें और धीरे धीरे एवरग्रीन रेवोल्यूशन की तरफ बढ़ते हुए हम अपने Agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करें, हम अपने फार्मर्स के इनकम को डबल करने के लिए बहुत सारे पॉलिसीज़, बहुत सारे प्रयास हो रहे हैं, उसको भी हम आगे देखेंगे। और अगर हम आ, मैं लास्ट ईयर की बात करूं 2021-22 की, तो जीडीपी का जो टोटल प्रोडक्शन था उसमें हमारा जो है 18.3% का जो शेयर था वो हमारा Agriculture का था। और वर्ल्ड Agriculture की बात करें तो जैसा आप लोग जानते हैं कि इंडिया का जो पूरा जो एरिया है 32.8 लाख स्क्वायर किलोमीटर, उसमें इतनी डाइवर्सिटी है और इतना ज़्यादा हमारे पास Agriculture लैंड है, भारत नदियों का देश है, तो Agriculture बहुत रिच है। हम सेकंड प्लेस पे बहुत सारे क्रॉप्स के प्रोडक्शन में जो हमारा जो रैंकिंग है वर्ल्ड में वो हम सेकंड में हैं, बहुत सारे प्रोडक्शन में हम फर्स्ट पे भी हैं। तो हमारा जो देश है वो Agriculture के लिहाज से बहुत ही रिच है। अब थोड़ी सी बात करते हैं Agriculture की आ, का जो है हमारे इकोनॉमी में क्या रोल है। तो आ, जैसा मैंने बताया कि तकरीबन बहुत एक बड़ा चंक जो है हमारा जो है जीडीपी का वो Agriculture से आता है। तो ये एक हमारे नेशनल इनकम को इन्फ्लुएंस करता है और मेजॉरिटी तकरीबन टू थर्ड पॉपुलेशन जो है अभी भी जो हमारी वो Agriculture में इन्वॉल्व है, जो Primary एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है। तो इस तरह से हमें देखना होगा कि डोमेन ऑफ नॉलेज बहुत कुछ बदल चुका है। हमारे पास क्वाटरनरी सेक्टर है, सर्विस सेक्टर है, बहुत सारे सेक्टर्स आ चुके हैं, लेकिन अभी भी majority of the people are still engaged in agriculture and allied activities. तो उस लिहाज से एक बहुत बड़ा जो पॉपुलेशन का जो एक वर्ग है जो गांव में रहता है, जो रूरल एरियाज में रहता है, वो अभी भी Agriculture से अपनी लाइवलीहुड को जनरेट करता है। तो basically we are still we are no agrarian economy, agrarian based हमारी इकोनॉमी है और मेजॉरिटी लोग जो हैं वो Agriculture में इन्वॉल्व हैं। और उसका एक बहुत बड़ा रीज़न ये भी है कि जो लेबर फोर्स है वो हमें बहुत ईजिली मिल जाता है। अभी हम पॉपुलेशन में टॉप पे चले गए, हमारे पास जो लेबर है वो ईजिली अवेलेबल हो गया है। और अब धीरे धीरे Agriculture का मैकेनाइजेशन हो रहा है, एनर्जी कंपोनेंट चेंज हो रहे हैं, बट स्टिल जो हमारा जो मेजॉरिटी ऑफ जो Agriculture जो परफॉर्म होता है या जिससे हम प्रोडक्शन लेते हैं वो लेबर इंटेंसिव है, लेबर के द्वारा ही हम उसको पाते हैं। तो Agriculture का जो जो सिग्निफिकेंस है इकोनॉमी में वो बहुत ही सुप्रीम है अभी भी। और सिर्फ ये भारत की बात नहीं है, अगर हम साउथ ईस्ट एशिया के बहुत सारे देशों को देखें या फिर ग्लोबल साउथ में सदर्न हेमिस्फीयर में जो हमारे देश हैं अगर उनकी हम बात करें तो जो मेजॉरिटी जो लोग हैं वो अभी भी Primary एक्टिविटीज़ या उससे उसके आसपास जो एलाइड एक्टिविटीज़ है उसमें इन्वॉल्व हैं। अगर मैं अगर आपको पीपीटी आप देखें तो अगर हम टाइप्स ऑफ फार्मिंग की बात करते हैं तो आज के कॉन्टेक्स्ट में तो बहुत तरह के फार्मिंग्स इवॉल्व हो गई हैं, बट जो मेजर जो हम हमारे जो टाइप्स ऑफ फार्मिंग है हम उसको तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। वो फर्स्ट है प्रिमिटिव सब्सटेंस फार्मिंग, दूसरा है इंटेंसिव सब्सटेंस फार्मिंग और थर्ड है कमर्शियल कमर्शियल फार्मिंग। तो ये तीनों अलग अलग तरह की फार्मिंग है। प्रिमिटिव सब्सटेंस फार्मिंग में क्या है, इसमें हम पुराने तरीकों को यूज़ करते हैं जो हमारे ट्रेडिशनल वेज हैं, और ये जो प्रिमिटिव सब्सटेंस फार्मिंग है उसमें जो है हमारे जो ट्रेडिशनल जो टूल्स हैं या प्लाऊ है या फिर ऑक्स ड्रिवन जो हमारे प्लाउज हैं हम उनको यूज़ करते हैं। और इसमें जो प्रोडक्शन होता है बेसिकली वो सेल्फ कंजम्पशन के लिए होता है, उसका जो पर्पज़ जो है वो सेल आउट करना नहीं है, मार्केट के लिए उसमें प्रोडक्शन नहीं होता है। तो ये हमारा प्रिमिटिव सब्सटेंस फार्मिंग है जो कि अभी भार अभी भी भारत में और विश्व के बहुत सारे हिस्सों में उसको प्रैक्टिस किया जाता है। सेकेंड है इंटेंसिव सब्सटेंस फार्मिंग। इसमें क्या होता है कि इसमें पॉपुलेशन का जो प्रेशर है लैंड पे वो बहुत ज़्यादा होता है। तो होता क्या है कि आपका जो लैंड मैन रेशियो जो है वो धीरे धीरे घट रहा है, उसके अलावा जो है आपका पॉपुलेशन प्रेशर लैंड पे बहुत ज़्यादा है, तो हम बहुत इंटेंसिवली लैंड को यूज़ करते हैं। कई बार एक Agriculture सीजन में हम कई क्रॉप्स को आ, उसी सेम प्लॉट पे हम ग्रो करते हैं, तो हमारा जो लैंड यूज़ का जो एक पैटर्न है वो बहुत इंटेंसिव होता है। तो उस तरीके से हम देख सकते हैं। और जो थर्ड है वो कमर्शियल फार्मिंग है। अभी क्या है कि बहुत सारे ऐसे हमारे जो एग्रो बायोडाइवर्सिटी है जिसको हम कमर्शियली प्रोड्यूस करते हैं, जैसे प्लांटेशन Agriculture हो गया, जैसे बनाना हो गया, कॉफ़ी बीन्स हो गए, उस टी प्लांटेशन हो गया, आपका शुगर केन हो गया, तो बहुत सारे ऐसे क्रॉप्स हैं जिनको कि हम कॉमर्शियल लेवल पे फार्मिंग करते हैं, खास करके वेस्टर्न यूरोप में और जो हमारे विकसित देश हैं उनमें इस तरह की टेंडेंसी बहुत देखने को मिलती है, क्योंकि उनके पास फार्म बड़े हैं और उनके पास जो जो लेबर है वो उसको मैकेनाइज्ड वे में उसको यूज़ करते हैं, उनके पास एनर्जी कंपोनेंट ज़्यादा है और जो पॉपुलेशन का प्रेशर बहुत कम है। तो इस तरह से हम उसको देख सकते हैं primitive subsistence farming, intensive subsistence farming और कमर्शियल फार्मिंग के रूप में देख सकते हैं। अब इसमें अगर हम बात करें तो जो प्रॉब्लम जो है इंटेंसिव फार्मिंग की, उसमें बहुत सारे अगर इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखें तो आ, हमारे जो प्लॉट्स हैं, जो हमारे Agriculture प्लॉट्स हैं वो धीरे धीरे छोटे होते जा रहे हैं और उसमें जो लैंड फ्रैगमेंटेशन की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। लैंड जो है कहीं किसी एक फैमिली का लैंड एक प्लेस पे है, अलग अलग प्लेस पे है। चकबंदी कानून के द्वारा उनको हमने यूनिफाई करने का प्रयास किया भारत सरकार ने, बट अभी भी इस तरह की बहुत सारी समस्याएं जो हैं जो कि इसमें एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है, हमारी प्रोडक्टिविटी को इन्हेंस करने में इस तरह की प्रॉब्लम हमें उसमें देखने को मिल रही है। जैसे अगर आप नॉर्थ ईस्ट के रीजन में जाएं तो वहाँ पे स्लैश एंड बर्न Agriculture है और जिसको हम झूम कल्टीवेशन भी कहते हैं, तो वो एक वेस्टर्न वर्ल्ड में उसको कहा जाता है कि this this agriculture system is not sustainable, but अभी रिसर्च आया है कि नहीं, ऐसा नहीं है। ये जो उस टाइम के हिसाब से जब ये चीज़ें शुरुआत हुई थी, जब इनका इंसेप्शन हुआ था, तो उस समय बहुत ही लॉजिकल थी। आज हमारा इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन इतना ज़्यादा हो गया है कि हम उसको अलग लेंस से देखते हैं, उसका कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करते हैं, but slash and burn agriculture जो है अभी भी बहुत सारे देशों में इसको प्रैक्टिस किया जाता है। अगर हम भारत की ही बात करें तो नॉर्थ ईस्ट रीजन में बहुत अभी भी बहुत सारे ऐसे ज़िले हैं हमारे जहाँ पे इनको हम इनकी प्रैक्टिस को देख सकते हैं। अगर वर्ल्ड की बात करें तो इनको अलग अलग नाम से जाना जाता है, जैसे मैक्सिको और सेंट्रल अमेरिका में इसको मिल्पा कहा जाता है, वेनेजुएला में इसको कोनुआ बोला जाता है, ब्राज़ील में रोका, सेंट्रल अफ्रीका में इस आ, आ, मसोल, तो इस तरह से अलग अलग नामों से इसको जाना जाता है।
सर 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 ये स्लैश एंड बर्न जो Agriculture का पैटर्न है ये है क्या दरअसल, इसको थोड़ा सा ब्रीफ में बताएँ।
जी जी बिल्कुल, ये स्लैश एंड बर्न Agriculture को हम झूम कल्टीवेशन भी कहते हैं। ये एक ऐसी कृषि है जिसमें हम क्या करते हैं कि किसी भी एक पार्सल ऑफ लैंड को हम क्लीन करते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, वहाँ पे हम Agriculture करते हैं, एक साल दो साल हम Agriculture करते हैं, फिर उस प्लॉट को हम खाली छोड़ देते हैं, फिर हम दूसरे प्लॉट पे मूव कर जाते हैं ताकि उसकी जो सॉइल फर्टिलिटी है फिर से रीगेन हो जाए।
हम्म हम्म
और एक बहुत ही ये सस्टेनेबल सिस्टम है। मैं अगर आपको बताऊं, हमारे जो जो नॉर्थ ईस्ट के जो आ, हमारे जो स्टेट्स हैं जहाँ पे ये होता है, एक सेमंग ट्राइब है, उसके बाद एक आपातानी ट्राइब है, जो लोग अभी ये स्लैश एंड बर्न Agriculture करते हैं, इतना सस्टेनेबल है।
स्टेट्स हैं।
जैसे कोई भी पार्सल ऑफ लैंड है तो वहाँ पे आग लगाने से पहले, उसको बर्न करने से पहले पूरी फैमिली, पूरा गांव आ जाता है। दो दिन तक वो रुकते हैं वहाँ पे, उसको अपना पूरा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स लेके जाते हैं और वहाँ पे वो इतना शोर करते हैं कि जो भी वहाँ पे क्रिएचर्स हो, जो भी वहाँ पे रेप्टाइल्स हो या जो भी एविएशन है, जो भी चिड़िया है, वहाँ से उड़ जाए, तब वो वहाँ पे जाके उसको उसको स्लैश एंड बर्न बर्निंग करते हैं ताकि एक सस्टेनेबिलिटी हमारी जो है वो आ, बरकरार रहे। तो इस तरह से हम देखते हैं कि तरह तमाम तरह के Agriculture के सिस्टम। अभी अगर मैं आपको रिसेंट आपको एग्जांपल बताऊं तो अभी फ्लोरिकल्चर शुरू हुआ है। अभी फ्लोरिकल्चर जो है, अभी ग्रेन्स पे तो हमारा फोकस पहले था, ग्रेन रेवोल्यूशन में हमारा ग्रेन्स पे फोकस था, लेकिन अभी नई शताब्दी में हमारा फ्लावर्स पे फोकस आया। हम फ्लावर्स के थ्रू अपने किसानों की जो इनकम है उसको हम डबल कर रहे हैं या फिर उनकी लाइवलीहुड को इम्प्रूव कर रहे हैं, उनको एक लाइवलीहुड सिक्योरिटी दे रहे हैं। आप राजस्थान में देख लीजिए, राजस्थान जो है ट्रेडिशनली जो है डेजर्ट एरिया माना जाता है, लेकिन इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी कैनाल के आसपास के एरियाज़ में, उसके अलावा अभी मरुस्थली के आसपास भी आपको देखेंगे तो बहुत सारा जो है फ्लोरिकल्चर शुरू हुआ है ग्रीन हाउस इफेक्ट में और पॉली हाउसेज में, जो कि वहाँ के किसानों को एक अलग से इनकम और आर्थिक मदद।
जी। आजीविका का एक माध्यम मिला है।
जी जी जी। और जो आसपास जो बाजार हैं उनके लिए आ, उसका उसको एक ड्राइविंग फोर्स की तरह उसको हेल्प आउट कर रहे हैं।
जी। जी, लेकिन अगर हम देखें कि जो Agriculture का मेन तरीका है या मेन फार्मिंग है जिसकी हम बात करते हैं फूड ग्रेन्स की, फूड ग्रेन्स हो गया, फिर उसके बाद हॉर्टिकल्चर हो गया, फलों की खेती हो गई, उसके बाद हम आते हैं अ, मसालों के ऊपर, उसके बाद फ्लावर्स की बात आपने कही, उसके बाद फिर कुछ जड़ी बूटियों की खेतियाँ होती हैं, ठीक है।
बिल्कुल। जी। जी बिल्कुल। जी। जी जी।
तो ये ये सारी चीज़ें उन जगहों पर ठीक है जहाँ पर मैन वर्सेस लैंड की जो अवेलेबिलिटी है, मतलब कि जितने लोग हैं उनको उतने खाने की आपूर्ति हो सके जितना उनके उनकी ज़रूरत है, प्लस थोड़ा सा एक हमें प्राकृतिक आपदाओं को ध्यान में रखते हुए कुछ हमें पहले से स्टोर भी करना पड़ता है।
जी। जी। जी।
हमारे पास खाद्य भंडार भी होना चाहिए, रिजर्व भंडार, जो कि ऐसी परिस्थितियों में कि तूफान आ गया, बारिश नहीं हुई, सूखा पड़ गया, तो उस दौरान वो काम आए।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
तो ऐसे में क्या हम लैंड यूज़ चेंज करें तो क्या हमारे देश में इतनी पर्याप्त लैंड है कि फोर्टी फ्लोरिकल्चर या बाकी चीज़ों पर ज़्यादा फोकस कर सकें?
जी। बिल्कुल आपने सही कहा। अभी भंडारण की जो बात किया आपने, तो अभी राष्ट्रीय भंडारण योजना शुरू हुआ है, जिसमें कि हर डिस्ट्रिक्ट में कमोबेश एक ऐसा स्टोरेज बनाने का प्लान है, जिससे कि फार्मर्स को क्या होता है कि कई बार प्रोडक्शन ज़्यादा हो गया, उसका मार्केट रेट नहीं मिल रहा है, तो फार्मर्स उसको ऐसे उनका वेस्ट हो जाता है उनका, तो जो उनका ग्रेन्स है या फिर जो पेरिशेबल गुड्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, उसको उस गोडाउन में रख के जब उसका मूल्य बेहतर मिले तब हम उसको दे सकते हैं।
हम्म।
इस तरह के भारत सरकार की योजना है। बाकी आपने लैंड यूज़ की बात की तो क्लाइमेट चेंज है, ग्लोबल वार्मिंग है और पूरा बायोफिजिकल नेचर जो है हमारे पूरे इकोसिस्टम का चेंज हो रहा है। तो उसमें जो ट्रेडिशनल कुछ एरियाज हैं जो कि ग्रेन्स ग्रो करते थे, अब क्या है उसमें फार्मर्स क्या है कि अलग अलग उसको डाइवर्सिफाई कर रहे हैं, उसमें मिक्स क्रॉपिंग लेके आ रहे हैं। और पहले जो था वो हमारा एक हॉरिजेंटल एक्सपेंशन होता था Agriculture का। अगर अब आप अगर बहुत माइन्यूटली माइक्रो लेवल पे ऑब्जर्व करें तो हमें एक वर्टिकल फार्मिंग देखने को भी मिलती है। लोग अगर शहरों में देख लें तो टेरेस फार्मिंग करते हैं, या फिर अगर दिल्ली या एनसीआर या बहुत सारे ऐसे जो मिलियन प्लस सिटीज़ हैं, अगर उन शहरों के पेरिफेरी में आप जाएंगे तो आप देखेंगे कि मल्टीपल स्टोरी बना के मशरूम का कल्टीवेशन हो रहा है, मशरूम के साथ साथ आपको शिमला मिर्च का कल्टीवेशन हो रहा है, तमाम तरह के फ्लावर्स का कल्टीवेशन हो रहा है। तो एक वर्टिकल फार्मिंग भी हमें देखने को मिलती है क्योंकि लैंड मैन रेशियो कम हो रहा है और लैंड जो है हमें कुछ ट्रेडिशनल क्रॉप्स हैं उनको हमें ग्रो करना ही है क्योंकि they are the staple crops, उसको हमें कंज्यूम करना है। तो उस तो उसके साथ साथ ही मिक्सिंग भी हो रही है। और मैं आपको एक बात और बताऊँ, बहुत सारे ऐसे क्रॉप्स हैं, बहुत सारे ऐसे फ्रूट्स हैं जो कि जैसे कीवी का एग्जांपल लीजिए तो कीवी हमारे देश में नहीं होता था। कीवी जो है मेडिटेरेनियन क्लाइमेट का है, का जो फ्रूट है वो न्यूजीलैंड से हमारे यहाँ आया।
न्यूजीलैंड बेसिकली आता है।
और आज अगर आप देखें तो ज़ीरो वैली में अरुणाचल प्रदेश में और उसके अलावा उत्तराखंड के गरुड़ और बागेश्वर कौसानी के इलाके में उसका काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन हो रहा है, जो कि फार्मर्स के लाइवलीहुड को भी इम्प्रूव कर रहा है और साथ साथ जो हमारा पूरा जो Agriculture का जो भूदृश्य है, लैंडस्केप है, उसको भी काफ़ी चेंज कर रहा है।
जी। जी, और तो और जो कंज्यूमर हैं उनको भी आसानी से और स- अ, इस तरह की चीज़ें जो ज़रूरी हैं उनको उपलब्ध करा रहे हैं।
जी बिल्कुल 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 बिल्कुल, क्योंकि अगर आपका अगर कोई किसी चीज़ को आप एक्सपोर्ट करके मंगाते हैं, इंपोर्ट करके अगर आप उस चीज़ को कंज्यूम करते हैं तो उसमें आपकी कॉस्ट ज़्यादा लगेगी, इनपुट आपको ज़्यादा पे करने का पड़ेगा उसके लिए।
हम्म।
और अगर आप खुद ही ग्रो कर रहे हैं, आपका आपका देश अगर सस्टेनेबल है उस चीज़ में, तो ये आपको कम मूल्य पे, कम लागत पे उस चीज़ की अवेलेबिलिटी मिल सकती है। अब जैसे और मैं बताऊं, अभी तो जैसे क्रॉप्स की बात हुई, अगर मैं एनिमल हस्बेंड्री की बात करूं तो अंगोरा रैबिट, अब क्या है अंगोरा रैबिट जो है सिक्किम में और नॉर्थ ईस्ट के बहुत सारे स्टेट्स में, हिमाचल प्रदेश में जो रैबिट्स हैं उनका जो है पशु पालन शुरू हुआ है और उनसे जो भी वूल निकलता है उस वूल को हम इंडस्ट्री में देते हैं और जो लोग ये पशुपालन का काम करते हैं, अंगोरा वूल का काम करते हैं, उस तरह से हम उनकी इनकम को धीरे धीरे डबल करें।
हम्म।
क्योंकि फाइनली हमें फार्मर्स को भी देखना है, सिर्फ हम एंड प्रोडक्ट पे ही बात नहीं कर सकते कि सिर्फ जो ग्रेन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं हम उन्हीं की बात करें, ऐसा नहीं है।
हम्म।
जो फार्मर्स जो उसको प्रोड्यूस कर रहा है अगर वो सस्टेनेबल होगा तभी जाके हम उस एंड प्रोडक्ट तक पहुंच पाएंगे। और ऐसा आपने देखा है कि जो Agriculture में जो रिटेंशन है वो बहुत कम है। एक किसान का जो एक किसान वो नहीं चाहता कि उसका बालक जो है, उसका बच्चा भी किसान ही बने। ऐसा क्यों है?
बिल्कुल।
क्योंकि इसमें जो ओवरऑल जो एवरेज इनकम है वो बहुत ही कम है और ये सिर्फ भारत की बात नहीं है, अगर वर्ल्ड के एवरेज की भी बात करें तो ये बहुत ही मिनिमल है। तो हमें किस तरह से अपने फार्मर्स की, अपने किसान भाई लोगों के इनकम को इम्प्रूव करना है, किस तरह से उनकी लाइवलीहुड को इम्प्रूव करना है, क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करना है, उनके सोशल और इकोनॉमिक बीइंग को इम्प्रूव करना है, वो भी इसका एक एस्पेक्ट है जिसपे कि अब रिसर्च और जिस पे अब बात शुरू हुई है।
लाइवलीहुड को चेंज करना है।
तो सिर्फ जी।
जी, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जो Agriculture है उसको अभी तक एक कॉमर्शियल एक्टिविटी के तौर पर ज़्यादातर जगहों पर और बड़े पैमाने पर अधिकांश किसान उसको नहीं लेते। हालांकि अगर हम पंजाब, हरियाणा या मध्य प्रदेश की बात करें तो कई जगहों पर, या महाराष्ट्र की, तो कई जगहों पर Agriculture, चाहे वो फूड ग्रेन्स हो या हॉर्टिकल्चर हो, यानी फलों की खेती हो, उसको कॉमर्शियल एक्टिविटी के तौर पर माना गया है।
जी। जी। जी।
तो ऐसे में जिन लोगों को ये लगता है, जैसे कि आपने कहा कि कोई भी किसान ये नहीं चाहता है कि अपने बच्चों को इसमें इन्वॉल्व करे, लेकिन जिन जगहों पर इसे कॉमर्शियल एक्टिविटी के तौर पर अडॉप्ट कर लिया गया है या वो उसको एक प्रोफेशनल एक्टिविटी अपनी मानते हैं किसान, निश्चित तौर पर उन्हें कोई गुरेज या परहेज़ नहीं होगा अपने बच्चे को उसमें इन्वॉल्व करने में, क्योंकि उससे जब उन्होंने अपनी कॉमर्शियल एक्टिविटी के तौर पर उस खेती को किया तो उनको फ़ायदा भी नज़र आया।
जी। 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 जी जी।
और ऐसे में किसानों किसान भाई चाहेंगे कि अगर उनकी लाइवलीहुड ठीक है तो उनके बच्चों के लिए भी अच्छा ही रहेगा, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक एक बहुत अच्छी बात आपने कही इसमें, और वो शुरुआत में भी आपने जिक्र किया था कि भारत में जितनी चीज़ें आज के समय में उगाई जाती हैं, चाहे आ, मसाले हों या कॉफ़ी, चाय या कोई भी चीज़, तो सारी चीज़ें भारत की इंडिजिनस नहीं है और ये आ, भारत के अलावा दुनिया में भी इसी तरह से ट्रांसपोर्टेशन हुआ होगा फसलों का।
जी जी। जी जी। जी।
तो भारत की सबसे अच्छी खूबी ये है कि आज कीवी का उत्पादन भी अगर हो रहा है तो भारत की एडेप्टेबिलिटी वर्ल्ड ग्लोबल लेवल पर देखा जाए तो मल्टीपल फूड ग्रेन्स या जो भी कुछ उपजाया जाता है उसको लेकर के भारत का जो क्लाइमेट है या भारत की जो जियोग्राफी है, वो बहुत लैंडस्केप है, वो बहुत अच्छी एडेप्टेबिलिटी है, है ना।
जी। जी जी। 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसमें कीवी का उत्पादन अगर भारत में हो रहा है तो ये इसका हमारे सामने एक प्रत्यक्ष प्रमाण है।
बिल्कुल।
जी।
तो ये जो अलग-अलग तरह के क्रॉप्स जो है अलग-अलग टाइम फ्रेम में हमारे भारत में आई या भारत से जो बाहर गई, अलग-अलग जीन्स, Agriculture के अलग-अलग जीन सेंटर्स हैं जहाँ पे अलग-अलग फसल पाए जाते हैं, जहाँ पे उनकी उत्पत्ति हुई। बाद में जो डिफ्यूजन मॉडल आया, डिफ्यूज होके कहीं और गई, जैसे साइबेरिया से बहुत सारी चीज़ें हमारे देश में आई, साइबेरियन क्रेंच पक्षी जो हैं वो अपने साथ उसको लेके आते हैं, यहाँ ड्रॉपिंग्स करते हैं, उसके बाद वो चीज़ें निकलती हैं। तो ये मिक्सिंग जो हुई है वो एक तरह से कह सकते हैं, बहुत सारे डिस्कोर्स में आता है कि ये बहुत अच्छी बात नहीं है, बट अगर एक लाइवलीहुड डाइवर्सिफिकेशन के पर्सपेक्टिव में अगर हम देखें तो ये बहुत बहुत ही अच्छी बात है। और बहुत सारे ऐसे क्रॉप्स और बहुत सारे ऐसे हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं हमारे किसान भाइयों के पास, जिससे हम उनके जीवन की दशा को बेहतर कर सकते हैं, उनके इकोनॉमिक इनकम को भी हम बेटर कर सकते हैं।
जी अ, सर, हम सेशन को अब एंड करने की तरफ पहुंच चुके हैं क्योंकि समय हमें आगे बढ़ने की इजाज़त नहीं देगा। Agriculture के जो स्टूडेंट हैं या Social Science के जो स्टूडेंट्स हैं क्लास टेंथ के, उनको कुछ कहना चाहेंगे आप Agriculture एज अ सब्जेक्ट, उसको उसको किस तरह प्रोफेशनली उनको लेना चाहिए?
जी, जो देखिए Agriculture जो है ये अभी तक मैं बताऊं कि अभी तक विश्व के पूरे इतिहास में अगर किसी चीज़ पे अगर रिसर्च सबसे ज़्यादा हुआ है तो वह Agriculture पे हुआ है। तो Agriculture में आपके पास बहुत सारी संभावनाएं हैं। आप ग्रेजुएशन में बहुत सारे Agriculture यूनिवर्सिटीज़ हैं, एग्रीकल वहाँ से आप रिसर्च कर सकते हैं, साइंटिस्ट बन सकते हैं, प्रोफेसर्स बन सकते हैं। उसके अलावा जो बहुत सारे ऐसे एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ हैं वहाँ पे आप एक्सपर्ट बन सकते हैं। तो Agriculture जो है वे ऐसी एक्टिविटी है जो कभी भी ख़त्म होने वाली नहीं है।
तो तो निश्चित तौर पर Agriculture एक सब्जेक्ट के तौर पर ये भी एक प्रोफेशन आपका हो सकता है।
ये
अगर आप खुद खेती किसानी नहीं करते हैं तो भी आप एक प्रोफेशन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं।
बिल्कुल।
सर, आपको बहुत बहुत शुक्रिया, Agriculture पर आपने बात की और बहुत विस्तार से आपने जानकारी दी हमारे छात्रों को, हमारे दर्शकों को।
धन्यवाद, धन्यवाद।
और आप सभी से अनुमति लेना चाहेंगे इस सत्र को यहीं समाप्त करने के लिए, लेकिन आप सभी को बता दें कि 2023 और 24 के सेशन के लिए अगर कुछ पाठ्यपुस्तकें अगर आपने नहीं ली हैं तो अभी भी आपके सामने विकल्प उपलब्ध हैं। आप NCERT के सेल्स काउंटर्स पर विजिट कर सकते हैं और यहाँ से पुस्तकें प्राप्त कर सकते हैं जो सप्ताह के सातों दिन सुबह साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे के बीच खुले रहते हैं। और घर बैठे ऑनलाइन ऑर्डर करने का भी विकल्प है। इसके लिए आप लॉग ऑन कर सकते हैं हमारी website N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N. और अगर आप पी डी एफ वर्जन डाउनलोड करना चाहते हैं तो विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट से applications N C E R T ई पाठशाला और दीक्षा, और यहाँ से पुस्तकें आप डाउनलोड करें। और अगला सेशन थोड़ी ही देर में होगा आपके लिए क्लास टेंथ के नाइन्थ के लिए, और साइंस सब्जेक्ट में एटम्स और मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल्स आप पढ़ेंगे, तो इसलिए लगातार ई विद्या के साथ आप बने रहिए। आप सभी को धन्यवाद, नमस्कार।